जय हिंद मेरे प्यारे साथियों को एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है Open Study YouTube Channel पर और आपकी अपनी एक प्यारी सी वोकैब सीरीज में क्विक वोकैब सीरीज की हमारी बारहवीं क्लास है। और आज का ये जो छोटा सा वीडियो है, इस सीरीज का एक ही पर्पज है जो कि मैं हर वीडियो की स्टार्टिंग में बताता हूं, जिससे आप लोगों को इसकी वैल्यू और इसकी इंपॉर्टेंस पता रहे कि एक तो कम टाइम में आपको एक useful exam oriented, highly exam oriented content आपको मिल जाता है, जिसको आप अदर कोई काम करते समय इस वीडियो को देख सकते हैं। जैसे मान लो अगर आपका पढ़ाई का रूटीन नहीं भी है उस टाइम के अलावा अगर पढ़ने के पर्पज से देख रहे हैं आप फ्री हैं तो अच्छी बात है, नहीं भी हो आप कोई और काम कर रहे हो तो भी आप फटाफट से इसको देख के खत्म कर सकते हो। आपको अलग से एक घंटे दो घंटे के लिए पूरी क्लास के लिए टाइमिंग सेट नहीं करनी पड़ेगी, ठीक है। दस मिनट से ज्यादा का वीडियो नहीं होने देता हूं, उसके आसपास ही होता है। और black book of englishvocabulary, ये इसी किताब की ज्यादातर वोकेबलरी आपको क्या हंड्रेड परसेंट ज्यादातर अभी तक तो इसी किताब से जो है सारी की सारी वोकैब मैं आपको करा रहा हूं आप लोगों की डिमांड पर। और आज के इस छोटे से वीडियो हम दस ऐसे वर्ड्स पढ़ेंगे जो Root word vocabulary का हिस्सा होंगे, जिसमें फोबियाज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। हालांकि सारे के सारे फोबियाज नहीं होंगे, ऐसी ऐसी दो तीन पार्ट में मैं वीडियो बना दूंगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की जो है क्लास को। और सभी लोग लाइक कर देना, कमेंट करके मुझे बताना कि वीडियो कैसा लगा। इसकी दो तीन क्लास में इसकी पूरी सीरीज को खत्म करेंगे। शेयर करना पूरी प्लेलिस्ट को, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Open Study टेलीग्राम चैनल है, englishbyaniljadon डिस्कशन ग्रुप है, ठीक है। कमेंट करना लास्ट में जरूर कैसा लगा। चलिए तीन वर्ड है यहां पर। सबसे पहले है, एक है एकारोफोबिया, इसको रिपीट करना, थोड़ा सा बोलना, एकारोफोबिया, एकारोफोबिया। एक होता है एसेरोफोबिया, एक होता है अकॉस्टिक Phobia. पहली बात तो इसमें दो दो रूट वर्ड्स आपको नजर आएंगे, ठीक है। पहला रूट वर्ड है आपका Phobia, जो कि तीनों वर्ड के अंदर है, यहां पर भी है, यहां पर भी है और यहां पर भी है। फिर आते हैं इनके प्रीफिक्स, जैसे अगर हम अकारो की बात करें या फिर असोरो की बात करें या फिर अकॉस्टिक की बात करें, तो आपको मैंने अकॉस्टिक कितनी बार ना पढ़ाया बताओ। अकॉस्टिक का मतलब होता है ध्वनिक, यानी कि अकॉस्टिक्स एक ध्वनि विज्ञान होती है जिसमें साउंड्स के जो है बारे में पढ़ाई की जाती है। तो सबसे पहला शब्द हम लोग समझ लेते हैं कि जो एकारोफोबिया, इसका मतलब क्या होता है। देखो माइट्स जानते हो क्या होता है, ये होती है खुजली, एलर्जी जो होती है ना किसी चीज से, तो खुजली यानी कि खुजली से जो डर लगता है लोगों को कि मेरे पूरी बॉडी में खुजली होती है, लोगों को डर लगता है कि अब ये मौसम ऐसा आ गया, कई लोगों को ऐसी एलर्जी होती है, ठीक है। तो फियर ऑफ माइट्स यानी कि खुजली से जो डर लगता है लोगों को, इसको क्या कहा जाता है, एकारोफोबिया। अभी तक मैंने आपको बहुत सारे ऐसे Phobia जो सिंपल सिंपल से होते हैं वो तो पढ़ ले, यहां पर अल्फाबेटिकली आपको मिलेंगे, ठीक है। तो आपको पहला वर्ड मिल रहा है एकारो, रिपीट करो, A C A R O. एकारोफोबिया का मतलब होता है फियर ऑफ माइट्स, यानी कि खुजली से होने वाला जो डर होता है खुजली का, उसको कहा जाता है। एक होता है असेरोफोबिया। असेरोफोबिया का मतलब क्या होता है, सोरनेस। सर सोरनेस क्या होता है? देखो सोर का मतलब होता है, एक एडजेक्टिव होता है सोर। सोर का मतलब होता है खट्टी, कोई चीज खट्टी होती है ना उसको कहा जाता है सोर, और सोरनेस नाउन हो जाता है, यानी कि खटाई से। बहुत से लोगों को खट्टा पसंद नहीं है, गोलगप्पे खिला दो वो डर जाते हैं, ये उनको खट्टे से बड़ी प्रॉब्लम होती है। तो ऐसे डर को, ऐसी फियर, फियर को कहा जाता है असेरोफोबिया, ठीक है, यानी कि सोरनेस, खटाई से लगने वाला डर। एक होता है अकॉस्टिक, ये बहुत अच्छा वर्ड है। अकॉस्टिक मतलब होता है साउंड, यानी कि साउंड से। बहुत से लोगों को डीजे पसंद नहीं है, मतलब शांतिवादी होते हैं, उनको सिर्फ शांति पसंद है। कोई हल्ला कर रहा है, कोई बच्चा रो रहा है ट्रेन में या बस में किसी का बच्चा रो रहा है तो उनको डर लगने लगता है, या फिर उनको चिल्ला पड़ते हैं भाई इसको शांत कर लो, ये किसका बच्चा है। तो ऐसे डर को अकॉस्टिकोफोबिया कहा जाता है। क्लियर? तो repeat once again, repeat the, uh, all these three words. First word is acarophobia, acarophobia एक है असेरोफोबिया, एक है अकॉस्टिक Phobia, ठीक है। पहला वाला है आपका खुजली से लगने वाला डर, अकारो हो जाएगा, और असेरो हो जाएगा मतलब आपका सोरनेस से, खटाई से डर लगता है, और अकॉस्टिकोफोबिया मतलब ध्वनि से डर। चलो आगे बढ़ते हैं। एक होता है एक्रोफोबिया। देखो एक्रो का मतलब होता है जमीन से थोड़ा ऊपर, हवा में। एक्रो का मतलब होता है हवा में होना, यानी कि अगर आप जमीन से ऊपर हो, ऊपर की साइड हो, अक्रो, अकार, सॉरी, एक्रो का मतलब होता है ऊंचाई। तो जितने भी लोगों को ऊंचाई से डर लगता है, हाई प्लेसेस, ठीक है। एक वर्ड आपने सुना होगा, मैंने पिछली वीडियो में बनाया था, एक्रोबेट। एक्रोबेट मतलब एक ऐसा व्यक्ति जो तार पर अपना कला दिखाता है अपनी, उसको कहा जाता है एक्रोफोबिया, सॉरी एक्रो, एक्रोबेट। तो एक्रो का मतलब होता है जमीन से ऊपर, यानी कि ऊंची चीजों से जिसको डर लगता है, ऊंचाई से डर लगता है, उसको कहा जाता है acrophobia, fear of high places. Aeroplane तो आपने पढ़ा ही होगा, तो एरो आपका प्रीफिक्स हो जाएगा, Phobia आपका डर हो जाएगा। तो डर आज के बाद नहीं लगना चाहिए किसी भी चीज से, ठीक है। सारे डर यहां पर खत्म कर देंगे। एरो मतलब होता है हवाई जहाज, एरोप्लेन। एरो मतलब उड़ना, तो एरोप्लेन जो हवा में उड़ते हो तो उड़ने से जो डर लगता है लोगों को, उसको कहा जाता है। किसी को प्लेन में बैठने से डर लगता है, क्यों? क्योंकि उनको एरोफोबिया होता है, यानी कि fear of air travel. Air travel, उड़ान में डर लगता है, कैसे भी उड़ान में, जरूरी नहीं एयर, एयरप्लेन में, बहुत सारी चीजें होती हैं। एगोरा का मतलब आप जानते हैं ओपन प्लेसेस, यानी कि जो भीड़ भाड़ होती है, जैसे कि उनको घर में रहने दो, बाहर जाते हैं उनको डर लगने लगता है, मार्केट में, मेले में, कहीं पर भी वो लोग जाते नहीं है। क्यों? क्योंकि एगोराफोबिया उनको होता है, ठीक है। एगोरा मतलब होता है भीड़ भाड़, जो ओपन प्लेसेस होते हैं जहां पर लोग घूमते रहते हैं, ऐसी जगह से उनको डर लगता है। तो once again we will repeat these all three words. First word is acro. Acro means होता है हवा में, यानी कि ऊंचाई पर होना, तो ऊंचाई से लगने वाला डर। एरो मतलब उड़ने से डर, हवाई, हवा में उड़ने से डर लगता है। और एगोरा मतलब होता है ओपन प्लेसेस, ठीक है। तीनों वर्ड यहां पर हो जाएंगे, आगे बढ़ जाते हैं।
आइलियोरोफोबिया, आइलियोरोफोबिया क्या होता है? आइलियोरोफोबिया होता है बिल्लियों से जो डर लगता है। आइलियोरो मतलब बिल्ली, ठीक है, तो आइलियोरोफोबिया मतलब हो जाता है बिल्लियों से, कुछ लोगों को बिल्लियों से डर लगता है, वही ऐसे करके कुछ लोगों को कॉकरोच से डर लगता है, सारे डर आ जाएंगे इसमें, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका बिल्लियों से लगने वाला डर। अब आ जाता है एल्गोफोबिया। सर एल्गोफोबिया क्या होता है? ये होता है किसी को दर्द नहीं होना चाहिए। जैसे मान लो एक्सीडेंट हो जाता है कुछ लोगों को, तो एक्सीडेंट होने के बाद क्या होता है, उनको बहुत सारे इंजेक्शंस लगते हैं। अब इंजेक्शंस क्यों लगते हैं? क्योंकि उनको दर्द होता है। अब दर्द से कुछ लोगों को डर लगता है, उनको लगता है कि मेरे चोट नहीं लगनी चाहिए, क्यों? क्योंकि मुझे दर्द होता है। कुछ लोगों को उससे जो सुई लगाते हैं ना <laughs> इंजेक्शन, उससे डर लगता है, क्यों? क्योंकि उससे दर्द होता है। तो दर्द से जो डर लगता है उसको एल्गोफोबिया कहा जाता है, ठीक है। एल्गो, एलेरो, ठीक है, आइलेरो, सॉरी आइलेरो और एल्गो, एल्गो मतलब दर्द, आइलेरो मतलब बिल्ली। और एंड्रो मतलब क्या होता है सर? एंड्रो मतलब होता है भैया आपका पुरुषों से जो लग, डर लगता है। बहुत सारी औरतें ऐसी होती हैं जिनको बस कोई भी एक आदमी दिख जाए दूर से, उनको डर लगने लगता है, भाई इससे दूर हो, ऐसे करके बेवजह वो बंदा खुद बेशक करने लगता है। तो एंड्रो मतलब होता है ऐसा डर जिसमें पुरुषों से, पर्टिकुलर पुरुषों से डर लगता है। औरत है कोई बात नहीं है, ठीक है, लेकिन पुरुषों से डर लग रहा है, तो ऐसे डर को एंड्रोफोबिया कहा जाता है। क्लियर? चलो we will repeat all three words once again. Ailurophobia मतलब होता है बिल्लियों का डर, एल्गोफोबिया मतलब होता है पेन यानी कि दर्द से डर, और एंड्रो मतलब पुरुषों का डर, ठीक है। I hope कि तीनों वर्ड आपको ये भी समझ में आ गए होंगे। आगे चलते हैं नेक्स्ट। देखो एनिमो क्या होता है? एनिमो मतलब एनिमेशन से इसको रिलेट करने की कोशिश करो। एनिमो को मतलब एनिमेशन से रिलेट करो, तो एनिमेशन से कैसे पता चलेगा? हवा में चीजें उड़ती हैं, तो आप बोल सकते हैं रिलेट करने की बोला है मैंने, इसको मीनिंग नहीं बताया कि इसका मीनिंग होता है एनिमेशन, नहीं। एनिमो मतलब होता है ऐसी चीजें जो फियर ऑफ विंड होता है, मतलब हवा, हवा मतलब खुली खुली जगह है और वहां पर हवा चल रही है बहुत तेज, तो हवा से जो डर लगता है उसको एनिमोफोबिया कहा जाता है। एनिमो, एनिमो साइंस भी होती है, आपको पता है, आपको हवा की जो विज्ञान होती है ना, एनिमोलॉजी बोलते हैं, एनिमोलॉजी। तो फियर ऑफ विंड, हवा का जो डर होता है, इसको कहा जाता है एनिमोफोबिया। अब आ जाता है एक आपका एंजाइनो। एंजाइनो देखो, एंजाइना एक वर्ड होता है, आपने सुना होगा एंजाइना, नहीं सुना है तो आप सुन लो। एंजाइना क्या होता है? देखो भाई, एंजाइना से जो डर लगता है, fear of narrow, narrowness. Angina होता है जब आप किसी की गर्दन घोंटते हो, ऐसे करके दबा लेते हो गर्दन, इसको एंजाइना बोलते हैं। एंजाइना मतलब घुटन होती है, ठीक है, सांस जो दबती है ना उसको कहा जाता है एंजाइना। बोलते ना कि एंजाइना से इसकी मौत हो गई, यानी कि गला घोंट के इसको मारा गया है। तो एंजाइना से जिसको डर लगता है, यानी कि घुटन से जिनको डर लगता है, घुटन सी हो रही होती है, बंद सी जगह होती है, उनको बाहर लेके जाओ बस खुली हवा में, तो इसको कहा जाता है एंजाइनोफोबिया, मतलब फियर ऑफ नैरोनेस। जहां पर सुकड़न सी होती है, कम जगह होती है, गली कूचे होते हैं, छोटी छोटी गली, उनसे डर लगता है बहुत से लोगों को। एक होता है एंग्लो। एंग्लो मतलब होता है विदेशी लोग, जो अपनी प्रजाति, अपने यहाँ के नहीं है, बाहर के हैं। एंग्लो मतलब, एंग्लो तो आप जानते हैं वैसे भी इंग्लैंड या फिर english बोलने वाले लोग होते हैं, तो english लोग मतलब विदेशी, एंग्लो मतलब english से रिलेटेड होता है, एंग्लो मतलब होता है english, ठीक है, english मैन जो होते हैं। तो फियर ऑफ english पीपल यानी कि अंग्रेजों की जो चीजें होती हैं, या अंग्रेजों लोग होते हैं, अंग्रेज, अंग्रेज मतलब english बोलने वाले विदेशी लोग, इनसे जो डर लगता है उसको एंग्लोफोबिया कहा जाता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट।
बस इतना ही था आज की क्लास में। तो ये टेन थे, शायद एक कम रह गया होगा, कोई बात नहीं, अगली क्लास में फिर से इनको बढ़ा देंगे, या तो ये ट्वेल्व होंगे या फिर ये टेन नाइन होंगे, मैंने ध्यान नहीं दे पाया, बाद में देख लेना चेक करके। तो सभी लोग कमेंट करके बताओ कि वीडियो कैसा लगा, और इसकी एक और दो तीन सीरीज आएंगी, क्योंकि एक सीरीज में तो सारे Phobia खत्म नहीं होंगे, तो ऐसे ऐसे और भी वीडियोस आएंगे, ठीक है। Thank you so much. Video कैसा लगा कमेंट करो फटाफट से अभी बताओ, और लाइक कर देना। पूरी सीरीज आप लोग शेयर करोगे, चैनल पर जो लोग नए हैं सब्सक्राइब करोगे, Open Study टेलीग्राम चैनल है जहां पर आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। जय हिंद, टेक केयर, बाय बाय।